हेलो दोस्तों, क्या आपको पता है विज्ञान किसे कहा जाता है? विज्ञान का अर्थ होता है विशेष ज्ञान। मनुष्य ने अपनी आवश्यकताओं के लिए जो नए नए आविष्कार किए हैं, वे सब विज्ञान का ही then है। आज का युग विज्ञान का युग है। विज्ञान के अनगिनत आविष्कार के कारण मनुष्य का जीवन पहले से अधिक आरामदायक हो गया है। दुनिया विज्ञान से ही विकसित हुई है, जैसे मोबाइल, इंटरनेट, ईमेल और बात करें इंटरनेट। इंटरनेट के माध्यम से फेसबुक और ट्विटर ने तो वाकई मनुष्य की ज़िंदगी को बदल कर ही रख दिया है। जितनी जल्दी वह सोच सकता है, लगभग उतनी देर में जिस व्यक्ति को चाहे मैसेज भेज सकता है, video कॉल कर सकता है, उससे बात कर सकता है, चाहे वह दुनिया के किसी भी कोने में क्यों ना हो। और यहाँ से यातायात के साधनों में आज का यात्रा अधिक सुविधाजनक हो गया है। आज महीनों की यात्रा दिनों में तथा दिनों की यात्रा चंद घंटों में पूरी हो जाती है। इतनी दूर गति की ट्रेनें, हवाई जहाज़ यातायात के रूप में काम में लाए जा रहे हैं। दिन ब दिन इनकी गति और उपलब्धता में सुधार हो रहा है। जिस तरह से हमारे टेक्नोलॉजी को धीरे धीरे बढ़ते जाएँगे। और जहाँ से बात करें हम चिकित्सीय यानी डॉक्टरी में बात करें तो उस क्षेत्र में भी हमारे विज्ञान ने बहुत ही सुविधा जुटाई है। आज कई माध्यम बीमारियों का इलाज मामूली गोलियों से हो जाता है, जैसे कैंसर और एड्स जैसे बीमारियों के लिए डॉक्टर और चिकित्सा विशेषज्ञ लगातार प्रयास करते नई नई कोशिकाओं के निर्माण में। तो हमको क्या करना चाहिए विज्ञान के बारे में जैसे जैसे आपको जानकारी मिल रहा है जो काफ़ी इम्पोर्टेंस है। अब हमको जैसे कि किसी भी वस्तु के बारे में जानकारी ग्रहण करना और उन जानकारी को सही तरीके से लागू करना एवं किसी भी वस्तु का सही से अवलोकन करना, का विश्लेषण करना ही विज्ञान होता है। तो जैसे जैसे हमारे क्षेत्र में, हमारे पूरे वर्ल्ड में जैसे जैसे टेक्नोलॉजी का विकास होगा, वैसे वैसे ही विज्ञान का आविष्कार धीरे धीरे बढ़ता जाएगा।